मंत्राले भारत सरकार अब आपकी तालियों के साथ आमन्तित करती हूँ मानिनी लोकसवा अध्यक्षी आदिने श्री ओम जी विल्ला जी आज इस में औध्यों कि मेले और प्रदश्णी के अंदर हमारे बीट में पधारे माराष्ट के पूर मुख्य मंत्री केंद्र सरकार में लगू उद्योग खादी और विविन विभागों के मंत्री मानिय स्रीम नाराएंडराने जी का मैं हार दिक अभिनंदन करता हूँ सागत करता हूँ नाराएंडराने जी माराष्ट के एक बहुत संगर्शील वेक्तित हैं जिन्होंने जीवन भर गरीव शोशीत वेक्तियों के जीवन को परिवर्टन करने का काम किया और समाज के अंदर किस तरीके से लोगों की जिन्दिग्यों को बैतर हो उसके लिए लगातार उन्होंने पूरे माराष्ट में काम किया मुझे आशा है आपके नित्रत्र के अंदर भारत के अंदर सुष्म लगू मध्यम उध्योगों को नई दिशा मिलेगी और आने वाले समय के अंदर हमारा MSME सेक्टर जो आज भी देश के अंदर आर्थिक ग्रोध का इंजन है जो आज भी हमारी आर्थिक तंद का महत्पून उध्योग है जो सबसे ज़्यादा रोजगार देने वाला है उसमें आपके विजन से नई दिशा मिलेगी साथियों इस देश के अंदर MSME का योगदां 30% है और रोजगार की डुष्टी से देखें तो सबसे ज़्यादा अगर रोजगार मिलता है तो MSME सेक्टर के अंदर रोजगार मिलता है और आने वाले समय के अंदर भारत के प्रदान मंती जी का मानना है कि MSME सेक्टर केवल हमारे भारत का नई ग्लोबल आर्थिक तंक बने और इसलिए MSME सेक्टर के अंदर सरकार ने वह नितिया बनाई है पोलिसी बनाई है और नई नितियों पोलिसी के माध्यम से छोटे छोटे गाउं के अंदर भी किस तरीके से हम लगू उध्योग लगाकर शुश्म उध्योग लगाकर कुटि उध्योग लगाकर खादी ग्राम उध्योग लगाकर लोगों की जिंदियों को कोई बेतर कर सकते हैं और रोजगार भी दे सकते हैं और इसलिए सरकार ने एक और प्रयास किया है कि हर जिले के अंदर जो वहां का प्रोड़क्ट हो उस प्रोड़क्ट रो आने वाले समय के अंदर ग्लोबल मार्केट मिले उसके लिए भी एक डिजिटल सिस्टम को डल अप किया है ताकि कोई भी छोटे गाउं के अंदर भी कोई प्रोड़क्ट बनाता है कोई वेल्य एडिशन करता है तो उसका मार्केट राश्ट्री अंतराश्ट्री हो सके और इसलिए आने वाले समय के अंदर इस देश के अंदर समाज के अंदर का परिवर्तन लाना है लोगों को आर्थी ग्रूप से मजबूत करना है गाउं के अंदर रोजगार देकर लोगों की नोजवानों की जिंदिगियों को बेतर करना है तो इस सेक्टर के और विशेश ध्यान देना पड़ेगा और जैसे मानिमंती जी ने चिंता बेक्षी और ये मेरे लिए विशेश चिंता का विशेश है कि किसी जमाने में कोटा ओध्यों की नगर के लाता था और आज देश के अंदर सबसे कम MSME सेक्टर के रूप में हम खड़े हैं और इसी लिए इस मेले और प्रदश्णी लगाने का उद्देश भी यह है हमने पहले डिफेंस हैस्पो लगाया डिफेंस की बड़ी-बड़ी कमपनिया आई ताकि डिफेंस सेक्टर की छोटी-छोटे लगूप कुटी उद्द्योग MSM इंडस्ट्री लगे उसके बाद हमने किसी स्टार्टप मेला रगाया क्योंकि हडों की क्षिप्रदान है हम किस तरीके से किसान की आमनी को भी बढ़ाएं और वेलू एडिशन करकर गाउं के अंदर जो उत्पादन हो रहा है जो पसल पेदा हो रही है उसका वेलू एडिशन करकर राष्ट्री ये मार्केट भी दे सके और उसमें कुछ बहतर स्टार्टप भी आये थे और आज ये MSME का जो मेला है ये मील का पत्थर साबित होगा हमारे नोजवान साथियों हमारे जीवन के अंदर पढ़ने के साथ ही entrepreneurship होना ची हमारे हर कार में उद्यम्य होना ची अगर हमारा वीजन हम इनोवेशन इस दिशा की और होगा तो आने वाले समय में आप नोक्री लगाने वाले होंगे नोक्री मांगने वाले नहीं होंगे क्योंकि मैं देखता हूं जब भी मैं रोजगार मेला लगाता हूं हजारों की तादाद में नोजवान आते हैं अभी नोजवानों को करना चाहिए कि हम किस तरीके से नई स्टार्ट अप लगाएं गाउं के अंदर छोटे लगुप उध्योग लगाएं हस्त कला शिल्प कला के उध्योग लगाएं और गाउं में उस प्रोडेक्ट को मार्केटिंग करने के लिए आजकल डिजिटल प्लेट फार्म है जिसका बै इंडिस्ट्री सेक्टर के लोग भी बैठे मैं उनसे भी आग्रा करना चाहता हूं कि हमें नए इंडिस्ट्री सेक्टर को अगर डवलप करना है तो नए नए इनोवेशन नए जो रिशर्ज हो रहे हैं नए जो परिवर्तन हो रहे हैं उन परिवर्तनों को कोटा में लाकर और इंडिस्ट्री सेक्टर के लोगों को बताना चीए क्योंकि कोटा वश्यार है जो रोड कनेक्टिविटी के अंदर सबसे बैतर है आने वाले समय में दिल्ली बंबे कोटिडोर बनने के बाद साड़े चार घंटे में दिल्ली और साड़े साथ घंटे में आप बंबई उत्तरपदेश कानपूर तक साड़े पाज घंटे छे घंटे में कानपूर तक पहुचे लिए रोड कनेक्टिविटी किसी भी शेत्र के अंदर आर्थिक प्रगत्ति का घोतक होता है हमारी रेल कनेक्टिविटी हमारी रोड कनेक्टिविटी और सबसे बड़ी बात किसी इ लहीं हैं बिजली के हर तरह के उद्धियोग कोईले से लेखार गेस से लेकर आटमिक पाउर से लेकर तबामेट जिस तरीगह की वीडिफ हो सकती है वगोड़ा में पैदा हो सकती है और राजकुमार जी चर्चा करे तो बूर्ट कि भी आप समयच की चिंता करो बहुत जल्दी एरपोर्ट भी आ जाएगा ताकि हर तरह के connectivity बढ़ जाएगी लेकिन सबसे बड़ी काम करना है आपको कि हम किस तरीके से MSME सेक्टर को develop करें अभी कुछ दिनों से मैं देख रहा हूं कोटा में कोचिंग बनने के बाद हमारे industry sector के लोग भी होस्टल की तरह बढ़ गए हमें होस्टल बनाना यह हमारा काम हो सकता है लेकिन जो basic हमारा काम था हमारी entrepreneurship थी वो industries की थी और industries के लिए आज नाराने जिया हैं देश के कई अलगला हिस्सों से यहाँ पर industries के लोग हैं आप उनको देखें समझें और किस तरीके से भैश्च में और industry लग सकते हैं उसकी कालियोजना बनाए निश्चित रूप से हमारा लक्ष दो साल में होना चाहिए कि हम कोटा को फिर अध्योगी नगरी बनाए हाडोती के अध्योगी नगरी बनाए चाहे कोटा हो बूदी हो बाराओ जाला बारो पूरा तमाम शेट्र को कब किस तरीके से हम इंड़स्टीज का हफ बना सकते हैं छोटे छोटे लगू कुटी उद्ध्योग लगा कर हर में जाता हूं तो मैं देखता हूँ कि छोटी इंड़स्ट्रीज गया गाउं में आती है तो 25 लोग 50 लोग काम पे लग जाता है ये अगर छोटी छोटी इंडुस्टी हर छोटे छोटे गाउं में लगने लग जाए तो आज पास के गाउं के अंदर रोजगार का इससे बड़ा सादर नहीं हो सकता है इसलिए मेरा हमेशा प्रियास रहता है कि आने वाला भश इस देश को बदलने के अंदर इस देश को नई दिशा देने में इस देश की आर्थिक तंत को मजबूत करने के लिए सबस्ते बड़ा सेक्टर है MSME सेक्टर है और सरकार का सारा ध्यान इस MSME सेक्टर के अंदर है और सरकार की योजना है कि आने वाले समय के अंदर दुनिया के अंदर भारत ट्रेट के अंदर टेकनोलोजी के अंदर टूरिजम के अंदर हब बने और इसके लिए भारत के प्रधान मंतीज ने पूरे देश के अमबेसिज को कहा है कि इस इलाके के अंदर देश में छोटे ट्रेट को बढ़ाने के लिए भारत के उत्पादों को लाने के लिए और जो देश में अच्छी टेकनोलोजी है उस टेकनोलोजी को भारत में लाने के लिए और टूरिजम बढ़ाने के लिए ये काम हमें करना है और ये सब MSME सेक्टर के दाइरे में आते हैं मुझे आशा है आने वाले समय के अंदर हम सब के प्रयासों से आज तीन दिन मेला लगेगा या आप कुछ समझेंगे कुछ देखेंगे और उसके बाद जब रानाएन राइन जी दुबारा आएंगे तो उनको 36,000 की जगए 60,000 MSME इंडिस्टी लगे उनके सपनों को अपने सपनों को पुराओ सरकार की तरब से हर तरीके का सयोग देने को तयार है आप चिंता मत करिए चाए बैंक हो चाए कोई भी सेक्टर हो आपको इंडिस्टी लगाने में हर तरीके की साहिता मिलेगी आप सुभी को बहुत बहुत धन्यवादे